नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पे स्वागत और अभिनंदन है। अभी अपना पेपर हुआ है टेंथ क्लास का हिंदी का, जिसको हम हल करने वाले हैं। आपको सटीक की मिले इसका पूरा प्रयास रहेगा। सटीक की आप तक पहुंचाने का हम प्रयास कर रहे हैं। खंड ए में हमसे पूछे गए ऑब्जेक्टिव प्रश्न और उसमें पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। पहला प्रश्न है, रसिया शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय। प्रत्यय प्यारे विद्यार्थियों, आपको पता है कि प्रत्यय हमेशा शब्द के बाद में लगता है, पीछे लगता है, बाद में लगता है, अंत में लगता है, ये भी कह सकते हैं। और उपसर्ग हमेशा पहले लगता है। तो इसमें रसिया शब्द में ढूंढना है, तो यहाँ हमारा कौन सा होगा? ब ऑप्शन हमारा सही है। गुण स्वर संधि का सही उदाहरण कौन सा है? रमेश है, विद्यालय है, मतक्य है, निरोग है। रमेश है। उत्साह कविता के कवि कौन है? उत्साह कविता किसने लिखी है? सूर्यकांत त्रिपाठी जी ने। राम लक्ष्मण और परशु संवाद की भाषा है वो कौन सी है? खड़ी बोली है, ब्रज भाषा है या राजस्थानी है, अवधी है? अवधी भाषा है राम लक्ष्मण और परशु संवाद की। गोपियों ने भ्रमर के बहाने किस पर व्यंग बाण छोड़े हैं? तो गोपियों ने भ्रमर, भ्रमर का मतलब होता है भौरा, उसके बहाने किस पर व्यंग छोड़े हैं? तो ये उद्धव हैं कि श्री कृष्ण हैं कि नंद हैं कि कंस हैं? तो श्री कृष्ण पे। नागार्जुन का जन्म हुआ था बिहार में, बंगाल में, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन में से नागार्जुन का जन्म कहाँ हुआ? बिहार में। कैप्टेन किसका नाम था? ऑप्शन में दिया हुआ चश्मे वाला, पान वाला, हालदार साहब और नेताजी। तो कैप्टेन था चश्मे वाला। लखनवी अंदाज व्यंग के लेखक कौन है? तो लखनवी अंदाज जो अपने इसके व्यंग है उसके लेखक कौन है? यशपाल, मनु भंडारी, स्वयं प्रकाश, यतीन्द्र मिश्र। तो यशपाल के द्वारा लिखी गई है रचना। बाल गोविंद भक्त पाठ की विधा कौन सी है? बाल गोविंद भक्त पाठ है अपने एक व्यंग है, कहानी है, रेखाचित्र है या निबंध है? तो ये रेखाचित्र है। संस्कृत का परिणाम, संस्कृति का परिणाम क्या है? तो संस्कृति का परिणाम अपसंस्कृति है, सभ्यता है या शिष्ट है या विभाजन है? तो सभ्यता ऑप्शन है।
हमारे समाज में नाक का प्रतीक क्या है? नाक सुंदरता से लिया जाता है, संस्कृति से लिया जाता है, इज्जत से लिया जाता है या समाज से लिया जाता है? तो ये तो बिल्कुल सरल है। हिंदी का पहला आंचलिक उपन्यास माना गया है। हिंदी भाषा का पहला जो आंचलिक उपन्यास है वो कौन सा माना गया है? जॉर्ज पंचम की नाक, देहाती दुनिया, आपकी बंटी या रामचरितमानस? देहाती दुनिया। रिक्त स्थानों की पूर्ति सेकंड जो प्रश्न है इसमें आपसे रिक्त स्थान पूछे गए हैं। या रिक्त स्थानों में देखेंगे हम किसी भाव, अवस्था, गुण और दशा के नाम को क्या कहते हैं? भाववाचक संज्ञा। कौन सी संज्ञा? भाववाचक। भाववाचक संज्ञा कहते हैं। दूसरा प्रश्न है, वे शब्द जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं विशेषण। ये विशेषण शब्द जो कि संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। वे क्रिया जिनके साथ कर्म प्रयुक्त नहीं होता तो वो कौन सी हो जाएगी? अकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया हो जाएगी। वे शब्द जो दो शब्दों, वाक्यांशों या वाक्यों को जोड़ते हैं उन्हें समुच्चय बोधक अवयव कहते हैं। अविकारी शब्द, कौन से शब्द? अविकारी। अविकारी शब्द होते हैं जो दो शब्दों या वाक्यांशों को जोड़ते हैं। वे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में लगकर, कहाँ लगकर? अंत में लगकर अर्थ का बोध करवाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? प्रत्यय। हिंदी में उपसर्ग कितने प्रकार के होते हैं? तो मुख्यतः तीन उपसर्ग माने गए हैं। निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए जो प्रश्न हैं उनको उत्तर पुस्तिका में लिखना है। वर्तमान में राष्ट्र को शारीरिक दृष्टि से मजबूत, निर्भय और ऐसे युवकों की आवश्यकता है। कैसे युवकों की आवश्यकता है? जो शारीरिक दृष्टि से मजबूत हो, निर्भय हो, जो आप, जो अपने आप में अपनी शक्ति में विश्वास करते हो। युवा शक्ति कहने का मतलब विवेकानंद की दृष्टि से नास्तिक वह है जो अपने आप में विश्वास नहीं करता। भारत के राष्ट्रीय आदर्श त्याग और सेवा को अपनाकर गरीबों, भूखों और पीड़ितों की सेवा में अपने को समर्पित करना ही राष्ट्र की सबसे बड़ी सेवा है। राष्ट्रभक्ति कोरी भावना नहीं है।
राष्ट्र, इसका आधार है वह विवेक और प्रेम है, जिसके अभिव्यक्ति विवेकपूर्ण रूप कार्य करते हुए बाहरी भेदभाव को भूलकर हर एक मनुष्य को प्रेम करना सिखा देती है या प्रेम करने में देखी जाती है। विवेकानंद के उपदेश उपदेश का जो ध्येय है वो क्या है? उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक कि अपने लक्ष्य को प्राप्त न कर लो। अब हम देखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश का उचित शीर्षक क्या है। तो युवा शक्ति से आह्वान किया गया, युवा और शक्ति, युवा शक्ति। वर्तमान में कैसे युवाओं की आवश्यकता है? जो शरीर की दृष्टि से मजबूत हो, निर्भय हो। राष्ट्र की सबसे बड़ी सेवा क्या है? तो राष्ट्र की सबसे बड़ी सेवा यह है जो क्या करे, राष्ट्रीय आदर्श, त्याग और सेवा की भावना को अपनाकर गरीब और भूख, गरीब हो, भूखे हो, पीड़ितों की सेवा करे, उसे ही कहें, क्या कहते हैं? राष्ट्र की सेवा। विवेकानंद के उपदेश का ध्येय वाक्य क्या है? विवेकानंद के उपदेश का ध्येय वाक्य है उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक कि लक्ष्य को प्राप्त न कर लो। यहाँ से पूरी लाइन है। राष्ट्रभक्ति की भावना का आधार किसे माना गया है? राष्ट्रभक्ति की भावना का आधार किसे माना गया है? तो ये राष्ट्रभक्ति की कोरी भावना नहीं है, इसका आधार है वो क्या है? विवेक है, प्रेम है, और जिसकी अभिव्यक्ति किस प्रकार से होती है? तो आधार क्या है? विवेक और प्रेम। नास्तिक अपने ऊपर शब्द आया था, तो आस्तिक शब्द का विपरीत शब्द है, गद्यांश में छांट कर लिखिए। तो आस्तिक शब्द का उल्टा क्या हो जाएगा? नास्तिक। विवेकानंद की दृष्टि में नास्तिक वह है, ऊपर सबसे दूसरी, ऊपर से दूसरी लाइन है उसमें हमने पढ़ा था नास्तिक। निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर अपनी पुस्तिका में लिखने। यह अपठित गद्यांश है। है कौन विघ्न ऐसा जग में, टिक सके आदमी के मग में। खम ठोक ठेलता जब हर नर पर्वत के जाते पांव उखड़, मानव जब जोर लगाता पत्थर पानी बन जाता। गुण बड़े एक से एक प्रखर, छिपे मानवों के भीतर। मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियारी हो, बत्ती जो नहीं जलाती रोशनी नहीं वह पाती। जो बत्ती नहीं जलती है वो रोशनी नहीं पाती है। प्रस्तुत जो पद्यांश है उसका उचित शीर्षक क्या है? मानव है।
आदमी के मग में कौन नहीं टिक सकता? आदमी के मग में कौन नहीं टिक सकता? पहली लाइन है, विघ्न नहीं टिक सकता। ये रहा विघ्न, कोई भी ऐसा विघ्न है जो आदमी के मग में नहीं टिक सकता। पत्थर कब पानी बन जाता है? पत्थर कब पानी बन जाता है? जब मानव ठान ले। ये रहा, पत्थर पानी बन जाता मानव जब जोर लगाता। कब बन जाता है? मानव जब जोर लगाता है तो पत्थर भी पानी बन जाता है। रोशनी किसे नहीं मिलती? रोशनी नहीं मिल पाती। जो बत्ती जो नहीं जल पाती उसे रोशनी नहीं मिल पाती। ये आंसर हो गया। पर्वत के पांव कब उखड़ जाते हैं? तो पत्थर के भी पांव उखड़ जाते हैं जब खम ठोक ठेलता जब नर, पर्वत के जाते पांव उखड़। ये आंसर है। मेहंदी के बीच क्या छिपा होता है? तो मेहंदी के बीच लालिमा छिपी होती है। जैसे खंड ब के प्रश्न थे वो अपने चालीस शब्दों में आपको आंसर देने हैं। उत्साह कविता का भाव पूछा गया है। नमक मिर्च लगाना मुहावरे का अर्थ बताते हुए वाक्य में प्रयोग करना है। तो नमक मिर्च लगाना मतलब बात को बढ़ा चढ़ा कर कहना, और मुहावरे का अर्थ तो हो गया बात को बढ़ा चढ़ा कर कहना। वाक्य में प्रयोग जैसे मोहन है वो हर बात को नमक मिर्च लगा के कहता है, या मोहन है वो श्याम को जो बात बताता है उसके नमक मिर्च लगाकर बताता है। खंड स में आपके सामने पठित गद्यांश है और ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर उत्तर पुस्तिका में देने। किससे संबंधित है गद्यांश? आग के आविष्कार में कदाचित पेट की ज्वाला की प्रेरणा एक कारण रही। सुई धागे का आविष्कार से में शायद शीतोष्ण से बचने और शरीर को सजाने की प्रवृत्ति का विशेष हाथ रहा। अब कल्पना कीजिए कि उस आदमी जिसका पेट भरा उसका तन ढका है, लेकिन जब वह खुले आकाश के नीचे सो सोया हुआ है तो रात को जगमगाते तारों को देखता है तो उसको केवल इसीलिए नींद नहीं आती क्योंकि वह ये जानने के लिए परेशान है कि आखिर ये मोती भरा थैला क्या है। जो तारे टिमटिमा रहे हैं उसके बारे में सोच रहा है कि मोतियों का भरा हुआ थैला क्या है। पेट भरने और तन ढकने की इच्छा मनुष्य की संस्कृति की जननी नहीं है। पेट भरा और तन ढका होने पर भी ऐसा मानव को वास्तव में संस्कृत और निठल्ला नहीं बैठ सकता।
आग के आविष्कार से क्या प्रेरणा रही होगी? तो आग के आविष्कार से पहली ही लाइन है अपनी, पेट की ज्वाला की प्रेरणा रही। शरीर को सजाने की प्रवृत्ति किसके आविष्कार के कारण बनी? शरीर को सजाने की जो प्रवृत्ति है वो किसके आविष्कार से हुई? सुई धागे के आविष्कार से। सुई धागे के आविष्कार से शरीर को सजाने की प्रवृत्ति का ध्येय रहा है, तो सुई धागे के आविष्कार से। खुले आकाश के नीचे सोए व्यक्ति को नींद क्यों नहीं आती? ये रहा, क्योंकि वह आखिर परेशान रहता है कि आखिर ये मोतियों से भरा हुआ थैला क्या है। वास्तव में संस्कृत मानव क्या, जो संस्कृत मानव है वो क्या नहीं कर सकता? तो वो निठल्ला नहीं बैठ सकता। ये अपना उत्तर हो गया। ऐसे इसी अगर आपने ये किया हथुआ वाला, तो हड़ताल का आह्वान किस सिलसिले में किया गया था? मुकदमे के सिलसिले में। जो हड़ताल नहीं कर रहे थे उसकी प्रतिक्रिया क्या थी? तो जो हड़ताल नहीं कर रहे थे। शाम को विद्यार्थी वर्ग कहाँ इकट्ठा हुआ? तो शाम को विद्यार्थी वर्ग है वो कहाँ? मुख्य चौराहा, मुख्य बाजार का जो चौराहा है जिसको चौपड़ बोलते हैं, वहाँ इकट्ठा होता है। विद्यार्थियों के इकट्ठा होने के बाद क्या हुआ? तो विद्यार्थियों के इकट्ठे होने के बाद क्या होता है? भाषणबाजी। प्रस्तुत पठित पद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखने। उधो तुम हो अति बड़ भागी, उधो यानी उद्धव, अपरस न स्नेह तंगा में नाहिन मनो अनुरागी, पुरनी पात रहत जल भीतर ता रस देह न दागी। जैसे कमल का जो फूल है वो पानी में रहकर भी, पानी कहने का मतलब पानी का उस पर कोई असर नहीं होता है। कीचड़ में रहकर भी, कमल कीचड़ में रहकर भी उस पर कोई दाग नहीं लगता है। जो जल माही तेल की गागरी, तेल की भरी हुई गागरी या तेल जिसके लगा हो गागरी यानी मटका, तो बूंद न ताको लागी, तो उसको एक बूंद भी नहीं लगती। इसी प्रकार से तुम बड़े बड़भागी हो कि भगवान के संपर्क में रहे हो, प्रेम में रहे हो। गोपियों ने किसे बड़भागी कहा है? तो गोपियों ने किसे बड़भागी कहा है? उद्धव को। बड़े बड़भागी क्यों कहा है? क्योंकि वो श्री कृष्ण के संग रहने का उनको सौभाग्य मिलता है। पुरहीन पात से क्या कमल के फूल की तरह तेल की गागरी पानी में डूबने पे क्या होता है? तो उसके एक बूंद भी टच नहीं होती।
तुलसीदास जी या यशपाल जी का एक आपको व्यक्तित्व और कृतित्व लिखना था, ये आपकी एप्लीकेशन आई। हाँ नहीं, ये तो खंड द में आपसे प्रश्न पूछा गया है जिसका उत्तर लिखना था साठ शब्दों में। जाने कितना ऋण है हम पर इन नदियों का, हम शिखरों का, हाथ सा, साना साना जोड़ी जो चैप्टर है अपना उससे आया है। निम्नलिखित पे एक निबंध लिखना था, आपको पॉइंट दिए हुए थे। एक एप्लीकेशन, प्रार्थना पत्र या जो भी पत्र है आपको एक करना। महिला उद्यमिता का विज्ञापन। तो ये हमने हिंदी विषय की की देखी, सटीक आंसर आप तक पहुंचाने का प्रयास किया है। प्यारे विद्यार्थियों, मिलते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। इससे पहले आपको बता दें कि अपने शेखावाटी मिशन 100 के अपने सामाजिक विज्ञान जो कि 16 मार्च को पेपर है, 16 मार्च को पेपर है, हर एक चैप्टर को सरल और सहज तरीके से समझा कर डाला हुआ है। अगर आप वीडियो पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने शेखावाटी मिशन से 90 प्लस जो मार्क्स हैं वो बन रहे हैं, यानी 90 प्लस जो प्रश्न हैं, आंसर हैं, प्रश्नों के आंसर सहित जो पीडीएफ है, वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्नों की जो सीरीज है उससे ही आ रहे हैं अपने। तो आप अपनी मेहनत को और अधिक चमका सकते हैं, अपनी परसेंटेज को और अधिक बढ़ा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक्स, ऑल द बेस्ट.